दोस्तों आज की कहानी है बेटा मेरी बहू का ध्यान रखना। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। पूर्णिमा बहू देखो मैं बाजार से एक किलो मटर और गाजर लाया। जी बाबूजी। सुनो बहू, आज गाजर का हलवा और मटर के पराठे खाने का मन है, बेटा फटाफट से बना लो, शरद को भी पसंद है। पूर्णिमा अनमाने ढंग से सारा सामान रसोई में ले जाती हैं। अचानक उसे ससुर श्याम बाबू को लहसुन की चटनी की याद आई तो वे भी पूर्णिमा के पीछे पीछे रसोई में पहुंची थे कि उसके सब सुन वहीं खड़े रह जाती। पूर्णिमा अपनी सहेली से फोन पर कर रही थी, क्या यार सोचा था शाम को बाबूजी के लिए कुछ हल्का फुल्का बना दूंगी, फिर भी और शरद तेरे घर पार्टी में पहुंच जाएंगे। पर यहाँ तो उन्होंने मुझे खानसामा बना दिया है। बुढ़ापे में इतनी सटोरी जीभ हो जाती है, पता नहीं था। कभी मेथी ले आते पूड़ी बना देना, कभी मटर की कचौड़ी तो कभी गोभी के पकौड़े। आज तो हद के हैं, मटर के पराठे और गाजर का हलवे की फरमाइश कर दी है ससुर जी ने। क्या करूं, नई नई शादी है, शरद से भी नहीं बोल सकती और एडजस्टमेंट तो हम औरतों की किस्मत में लिखा होता है। ये सब सुन श्याम बाबू बिना कुछ बोले लौट जाते हैं। ये कहानी एक रिटायर शिक्षक श्याम बाबू जी की, जिनकी पत्नी का निधन कुछ वर्षों पहले एक एक्सीडेंट में हो गया था। घर में वो और उनका बेटा शरद, जिसकी पहली शादी किन्हीं कारणों से टूट चुकी थी, अकेले रहते थे। लेकिन छह महीने पहले शरद का दूसरा विवाह पूर्णिमा से हुआ है। श्याम बाबू खाने पीने के शौकीन थे, पर पत्नी के जाने के बाद उन शौक पर विराम लग गया था। खाने वाली बाई भी लगाई, पर उन लोगों के हाथ में वो स्वाद कहाँ जो एक अपनेपन से बने खाने में होता है। इसलिए वो पूर्णिमा बहू से इस तरह तरह के पकवान बनाकर खाते थे। लेकिन अब उन्हें लगा कि ऐसे फरमाइशें करना ठीक नहीं। पूर्णिमा अपने ससुर को खाना खिला देती है, पर वे कहते बेटा कोई परेशानी हो तो बता देना मेरी वजह से। वो बोली नहीं बाबूजी कैसी परेशानी, क्या हुआ? कुछ नहीं, देर हो रही, तुम दोनों जल्दी जाओ पार्टी के लिए। बात आई गई हो जाती है। अगले दिन शरद ने पूछा बाबूजी नहीं दिख रहे, सैर पर निकले होंगे। बोल पूर्णिमा काम में व्यस्त हो जाती है। शरद भी ऑफिस चला जाता है। दोपहर तक वो बाबूजी नहीं लौटे तो पूर्णिमा का माथा ठनका। उसने शरद को ऑफिस फोन कर सारी बात बताई। दोनों ने आस पड़ोस में ढूंढा, मोबाइल का चलन नहीं था। बाबूजी कहाँ कैसे पता करे। तभी उसने चाचा जी को गांव में फोन लगाया तो पता चला वे रात को ही चले गए थे। शरद ने बाबूजी से बात की तो बोले थोड़ा हवा पानी बदलने के लिए गाँव आ गया, तुम चिंता मत करो, पर आप हम दोनों को बिना बताए चले गए, हम कितना डर गए थे। माफ कर दे बेटा, जल्दी में बताना भूल गए। चलो अपना ध्यान रखना और मेरी बहू का भी।
शरद को कुछ अजीब लगा, बाबूजी यूं अचानक जाना। उसने पूर्णिमा से भी पूछा, वो बोली मुझे माफ नहीं पता, चलो अब गए हैं तो कुछ दिनों में वापस आ जाएंगे। पर ये एक महीना होने आया तो वो दोनों खुद ही बाबूजी को लेने गांव पहुंच जाते हैं। वहाँ दोनों बाबूजी को रसोई में देख कहते, ये क्या बाबूजी, आप रसोई में क्या कर रहे हैं? शरद मैं आपको यूं काम नहीं करने दूंगा, सासी ने मुझे सब बता दिया, पूर्णिमा से नाराज है ना? अरे नहीं बेटा, उस बेचारी की कोई गलती नहीं, अगर मेरी जगह तेरी माँ होती तो वो क्या रसोई में बहू का हाथ ना बटाती, इसलिए तेरी सासी से कुछ खाना बनाना सीख लिया जिससे बहू की थोड़ी मदद कर दूंगा और हम बाप बेटी जल्दी खाना तैयार कर लिया करेंगे। पर बाबूजी आदमी लोग खाना थोड़ी बनाते, लोग क्या कहेंगे? शरद बोला, अरे बेटा लोगों की सोचेंगे तो कोई काम कभी कर ही नहीं पाएंगे और तू चुप कर, ये मेरे और बहू के बीच की बात है। ये सब सुन पूर्णिमा बाबूजी के चरणों में गिर पड़ी। बाबूजी मेरा इरादा आपका दिल दुखाने का नहीं था, मुझसे गलती हुई, मुझे माफ कर दीजिए और हमारे साथ वापिस चलिए। सुबकते हुए, अरे बेटिया मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं, और सब बताऊं तो मैं मेरे बेटे की दूसरी शादी में कोई बिखराव नहीं चाहता था, इसलिए थोड़े दिनों के लिए यहाँ चलाया। और देखो तुम्हारी सासी सास ने मुझे काफ़ी व्यंजन बनाना सिखा दिए। अब चलो हाथ मुंह धोकर आओ, मैं तुम्हें अपने हाथों से बने पनीर और गोभी के पकौड़े खिलाता हूँ। तभी पूर्णिमा बोली, लेकिन बाबूजी चाय तो मैं ही बनाऊंगी, वो भी अदरक दालचीनी वाली, जैसी आपको पसंद है। हाँ बोल सारे ठहाका मारकर हंस पड़े।